So guys, Jio का phone जो बहुत दिनों से वेटिंग था, वो launch हो गया है, finally, और क्या आपको पता है, कितने रुपे का है? So guys, finally, Jio का phone जो launch हो गया है, और इसकी price रखी गई है, पहले बोल रहे थे 500,000, 1500, लेकिन ये effectively आपको मिलेगा free में, मतलब 0 rupees में आपको ये phone मिल जाएगा, but इसकी जो crimson condition है, वो ये है, कि आपको 1500 रुपे का security deposit जमा करना है, जो कि आपको 3 साल बात वापस मिलेगा, जब आप आपका जो phone है, वो उनको वापस करेंगे, मतलब इसका misuse ना हो, इसलिए 1500 रुपे का आपको token amount security deposit देना पड़ेगा, Reliance Jio को, तो फिर आपको वो phone मिल जाएगा फिर 36 months तक आप उसको use करिये, जैसे भी करना चाहें, और 36 months के बाद वो phone आपको वापस करके security deposit वापस लेना पड़ेगा, तो effectively आपको जो Jio का phone है, वो मिलेगा free में, तो guys अब बात आती है कि भाई, ये मिलेगा कबसे, क्या dates रहेंगी, तो उनने बोला है कि 15th August से इसकी beta version start होगी, जैसे हमारा preview offer start हुआ था, Jio का बहुत पहले, तो beta version में कुछ लोगों को ये लोग देंगे testing के लिए, ये employees हो सकते हैं, या फिर maybe आप लोग भी हो सकते हैं, बट beta के बाद 24th August से इसकी pre-booking start होगी, और ये जो pre-booking होगी, वो होगी My Jio app पे, और जिते भी इनके retailer ह आसपास जत्ते भी digital stores हैं, वहाँ पे आपको pre-booking कराना है, 1500 रुपे देके, और फिर आपको एक slip मिल जाएगी, वो slip लेके, फिर physically जो आपके हाथ में वो phone आएगा, वो आना start होगा September से, इनने बोला है कि इनने बहुत सारे रियोनिट्स बनवा लिया हैं, और सारी चीज़ 53 रुपीज के एक नया प्लान है, जिसमें unlimited voice है, unlimited data है, और सारी जियो की एप से, अभी ये final नहीं है, कि जो unlimited data है, वो कितने FUP तक limited है, वो भी बहुत जल्दी पता चलेगा, और भी बहुत सारी बाते आएंगी, इस Reliance जियो से related, तो सबसे पहले उसकी information आपको मैं sit talk पे उसके ओपर भी एक नया वीडियो बनाऊंगा, मैं अखोद एक try कर रहा हूँ कि मुझे एक physically जियो का phone मिल जाए, ताकि मैं आपको अच्छे से demo दिखा सकूँ, तो उन सब चीजों के लिए आपको चैनल सबस्क्राइब तो करना ही है, तो चैनल सबस्क्राइब करना बिल्क एक कर्दार का क्यु क्यों।